टैक अनुटक स्टड़ी मेरा नाम है रहल लेंड होती है और आज मैं डिस्कस करने वाला हूँ जो डैली मैंट्रियल कोर्परेशन की जो वेकंसी आ चुकी है आपको अल्यडी बता है एंड आप फिल भी कर चुकी है यानि कि 12 एक्स्टेंड डेट हो चुकी थी यानि कि 12 मार् आपको अनुटक के सारे आपको मैं इसलिफस बता हूँगा आपको पता होगा इसमें पेपर 2 होने वाले फिर फिर स्ट पेपर सेकेंड ठीक है तो एक ही दिन होंगे यार रखना अभी इसकी फिर स्ट पर इसकी अभी डेट तो अभी नहीं आई अभी अनुंस नहीं हुआ नहीं हुआ है तो आप्रेल या मही में हो सकता है मेभी तो अभी से प्रिपेर रहें और बहुत दो पेपर होंगे यार रखना और यह ओनलाइन पेपर होगा इसकी नहीं देखो कैटेगरी वाइज पेपर फरस्ट और पेपर सेकेंड टूगेदर ठीक है एंड इसकी जो अग्जमिनेशन जी डी गुरूप डिसकेंड रहें इंटर्विव भी होगा अद डेली है कहां पर होगा डेली एंचर ठीक है तो फरस्ट पेपर पर आते हैं पर फरस्ट पेपर यह है कि तहला जो पेपर होगा एक सो बीस कॉस्शन हों कितने 120 कॉस्शन कितने घंटे का मार्किंग डिसमें समय त्रह जो उन थर्द है तो इसमें जो स्लिव्य जनल एवलनेस जियास आएगी डिजन आएगी कांटिटे ओड़ आएगा और जो टेकनिकल फिल्ड में अप फो फॉर्म करेंगे तो इसकि उसमें आने कि उसमें आप सिवेल से हो यां मिकैनिक जल अले से आपका टेकनिकल सब्जेट रहेगा सेकंड पेपर कहे रहा है कि सेकंड पेपर आपका इंगलिस आगी यहांना सिक्स्टी कोशन आएंगे वन मार रहेगा एच कोशन एंड वन तर इसकी नेगटिव मार रहे गांग और टायम है 45 अब आएजे देखते हैं इसका स्लेव अग फरस्ट अपॉल एबरेड़ यानि कि जो करेंट के जो साइंस आपका है तिक इसके बारे में आपको रीड करना है साइंटेफिक रिसर्च स्पोर्ट्स की फील्ड में इंडियन कल्चर इस्ट्री इंडियन नेशनल मुवमेंट वर्ल इन जोग्रफी नेच्रल रिसोर्से इन साइंस जी इसले एक इनन फॉल आजाता है इसमें जैनरल शाइंस जी एस तो आल ओवर सारा था है इसमें इंडियवार्मेंट देख सकते हैं आप इनिया एकरिकल्ट्छर ट्रेड कोमर्स इन बेसिक इंप्रमिशन टेक्व्रफी तो और करेंट अफियर भी आएगा यार्क तो इसको भी आप कवर करना अब आते हैं रीजनिंग में तो आल ओबर सभी कॉंसेप्ट सबके बेसिक बेसिक आता है इतना ज्यादा तफ नहीं आता है इसमें अनलोगी सिमिलर्टी स्पेशल वेजिलर्टी स्पेशियल ओर्येंटेशन प्रॉब्लम सॉल्विंग अनलाइसिं जज्मेंट यह सारा जी डीजनिंग में आता है देख सकते हैं आप यह पूरे टॉपिक है और आते हैं अब मैत में मैं जो टॉपिक है वो इंपोटेंट है मैत पार एक ऐसा है कि इसको आपको अच्छी तर आता है तो देन आप इसमें से चबश्ट 20 को सना आया तो 20 में 20 ला सकते हैं और नहीं आया तो देन 20 में से दो ती नम्म पास इसलिए यह इंपोरेंट पार है नमर सिस्टम सबको पता है आपके लिए अब आते हैं कि सिविल का जो सब्जेक्ट है वो कौन से कौन से सब्जेक्ट है जो मैं इस वीडियो के डिस्कित में में लिंक प्रवाइड कर दूँगा और इसके जो कौशन भी बताएं क्यूंगे डैली में या रखना ऐसे तरह नहीं आएगा कि अनलियों थियोरी पूचे इसमें निमेरिकल टैप के कौशन आ सकते हैं तो आपके लिए काफी अच्छा रहेगा और इन्माइमेंट के में आज बना नहीं जा रहा था इसका फर्स्ट पार्ट बैसिकली में काफी पार्ट है जो कि मैं लिंक में अभी इसमें प्रवाइड कर दूँगा आपके लिए ठीक है इन्माइमेंट के भी इसके कौशन लाता रहूँगा अभी इसमेंट के मेंट के लिए ठीक है बली काफी बनिफेशल हेगा सुब्जेक के लिए म bisa के सार्ट में में अब है उनकीषा राहुबड आ पकल यह अबल टेए मन्थ थुरेए में इसके लिए है खेंग कोश रखतान को और द्यूलिक अश्यरकलिस अद्यल में पार्ट walking इंजिनियर में आपका सकता हाइवे रेलवे ठीक है एरपोर्ट ये साथ ट्रांस्पोर्ट इंजिनियर में आता है हो हाइड्र लें इंडिगेशन याने की टोल सब्जेक्ट आते हैं 1 2 3 2 4 1 मिनिट 1 2 3 4 5 6 7 8 8 9 10 याने की 10 इसके सब्जेक्ट आएंगे सिविल इंजिनियर के सो मैं सारे कवर करूंगा आई होप सो आपके लिए बैटर रहेगा सो प्लीज आप अभी इसे प्रिप्रिशन में लग जाए है एंड मैथ इंपोर्टेंट है ठीक है मैथ के टॉबिक आल ओबर आपको अच्छे आने चाहिए है रीजनिंग तो आल ओबर सबको आती है जी एस मैं कितना भी आप बैटर कर लो बट इसमें फिर भी आपका 60% maximum 70% आप कर सकते हैं सो जो जो आपका नंबर खीशने का जो टाइम है वो रीजनिंग मैथ एंड टेक्निकल टेक्निकल में भी आप इसली नंबर खीश सकते हैं सो थैंक यू सो मुच पर वचिक मैं वीडियो